कि स्वागत यहां पर क्वेश्चन दिया हुए है यहां पर क्वेश्चन दिया हुए है तेट वोट इस दी फोर्स बिट्विन टू स्मॉल चार्ज्ट स्फियर्स हैं तो इसका मतलब यह है कि हमारे पास दो इसमॉल चार्ज इसफेर्स है जैसे कि इस फेर यहां पर मान लिए और एक चार्ज इस फेर यहां पर वान लिए और इनकी चार्ज़ आफ मान लो क्यी वन इकवल स्वर्स टू इंटू टो पावर माइनस 7 कुलंड और जो सेकेंड वाली स्फेर्स उसकी जो चार्ज गिवन है वो है 3 x 10 to the power minus 7 को लगो कि क्वेस्टन में कह रहे हैं दैट कि इनके बीच की जो separation आपको दीवी है यह जो separation है इनके बीच की स्फियर्स जो है उनके बीच की separation है 30 cm तो आप उसको मान लोगी जो separation है वो separation है आर इक्वल्स to 30 cm ओके यह हमारा data question में given है अब सवाल यह है इन दोनों के बीच में force कितना लगेगा तो दीए इसके लिए हम लोग कौन सा formula यूज़ करेंगे हम लोग यहाँ है कोलाम्जे लॉप किया यूज़ करने वाले है खुलाम्ज लॉप अभ ये कौलाम्ज्फ़ लॉइ ख्या होता है थो यह कौन वे हमिगोंज और और उनपने के बीच वेज़ अगर आप निकालना चाहते हैं तो आपको फार्मुला यूज़ करना है फॉर्स एक्वाल्स टू के की वन क्यूटू अपॉन आर इसक्वेर यह फॉर्मूला आपको यूज करना है ठीक है अब इसमें क्या होता है तो के जो है उसकी वैल्ली होती है कुछ और उसके की वैल्ली होती है यहां पर सेपरेशन है दोनों के बीच की आर क्या है तो सेपरेशन और क्यूटू क्या है तो क्यूटू आपके चार्जेज है क्यूटू क्या है तो क्यूटू दोनों पार्डिकल्स के चार्जेज है तो देखिए यहां पर यहां पर हमें फोर्स निकालना है क्यूटू पता ह तो सारे वाल्यो को अब हम लोग यहाँ पर देंगे सो फॉर्फ टो नॉस एकवर्फ 80 के वैल्यू यहाँ और सब्सक्राइबillä है दोनों को बीच का सब्सक्राइब अब उसको सेंटीमेटर में लिखोगे बलकी से यूनिट में लिखोगे क्योंकि बागी इतने भी टर्म से वह साई यूनिट में है तो यहां पर 13 लिखेंगे मीटर में लिखेंगे आर इस्वाइर ओके नाव आप इसे हम लोग कर देते हैं डिप्लाई डिवाइड तो दिए नाइन यहां पर आप ऐसे करीए 9 इंटू 2 इंटू 3 एक तो यह जागा 54 इंटु अब दीए 10 पौवर 9 और 10 पौवर मैनस 7 तेंट पौवर मैनस 7 तो इसको ऐसे करो प्लास 9 मैनस 7 मैनस 7 यह आपको कितना देदेगा सूर्च कि यह गई प्लास9 कितना हो जाएगा मतलब 14 में से नौ चल लगे पांच और माइनस 14 ज्याद़ है इसलिए माइनससाइं आएगा माइनस 5 फैफ मैनने इसे कितना है Wie encara कर उए Kita नाइन हो जागा और पॉइंट का दो पॉइंट यहां पर लगेगा दो डेसिमल के पहले तो आप इसको ऐसे लिख दो फिफ्टी फॉर इंटू टेन टू पावर माइनस फाइब लिख दो नीचे नाइन रहने दो और इसके दो तो डेसिमल को अट आगर के उपर में दो जीरो आप लगा दो चलो इतना कर दिया अब यह जागा नाइन शिक्स जा फिफ्टी फॉर इतन लंगे और सिक्स इंटू अब देखिए टेन टू दिपावर माइनस फाइव है और हंद्रेट गांतलब हता है टेन तू दिपावर टू टो यह मैनस 5 यहां पर देखने मिलेगा तो यह जो फोर्स है यह फॉर्स की वैल्यो हमें मिलेगी यहां पर दोनों चार्जिस जो हैं उनके बीच में जो फॉर्स होगा वह होगा 6 x 10 to the power-3 newton का और यह force कैसा होगा तो यह फोर्ड जो है यहां पर repulsive force जो भी force आपका यहां पर आया है वह कैसा force होगा वह repulsive force होगा अब यह की रिपल्सीब फोर्स क्यों होगा विकॉस दोनों चार्जेस थें पॉजिटीब चार्जेस लाइक चार्जेस दोनों चार्जेस पॉजिटीफ है और दो लाइक चार्जेस के बीच में हमेशा रिपल्शन देखनेंक को मिलता है i hope that this cleared out थेंक यू वेरी मुच्छ सब्सक्राइब जरू परियेगा लाइक जरू परियेगा शेयर जरू करेंक यह तेंक यू वेरी मच्छ थेंक यह सो मच्छ पर वच्छिंग